हाय, मेरा नाम प्रशांत है। आज हम काजा में, ठंड थोड़ी ज़्यादा है, स्नो भी पड़ी हुई है, पर हम बात करेंगे आज स्नो चेन के बारे में। आज मेरे पास तीनों स्नो चेन है। एक जो मोटी वाली इस गाड़ी में लगी हुई है, ये जो स्नो चेन है, एक ये स्नो चेन है, ये देसी जुगाड़ है जो दिल्ली में मिलता है तीन चार हज़ार का या ऐसा कुछ है तो होता है ये। और जिसमें कई बार इसमें वी वार नहीं लगे हैं, कई बार उसमें वी वार भी लगे होते हैं, वो मोटी वाली होती है। और एक ये स्नो चेन है जो हमने चंडीगढ़ से ली थी। इसमें क्या प्रॉब्लम है, जब भी आप जोर लगाएंगे तो ये जो ये आपका ये ग्रिप है, एक तो ये टूट जाएगा, ये खुल जाएगा। जैसे ही थोड़ा सा जोर लगाएंगे तो यहाँ से ये खुल जाता है। और जो इसका ये है, यहाँ जहाँ पे इसको हम लॉक करते हैं, ये लॉक भी जब जोर लगाते हैं गाड़ी में, जब ज़्यादा स्नो है ज़्यादा जोर लगाएंगे तो ये लॉक भी अपने आप खुल जाता है। और स्नो चेन की क्वालिटी भी उतनी अच्छी है नहीं इसकी, क्योंकि <clears throat> ये भी इसमें से दो जगह पे मैंने कहीं पे वेल्डिंग करवाई है, अभी मुझे मुझे मिल नहीं रहा है वो कहाँ जैसे वेल्डिंग करवाई है। तो ये स्नो चेन भी है नहीं है काम की। अब ये है स्नो चेन तीसरी, जो ज़्यादा मोटी भी नहीं है और इसमें बड़े सही ढंग से जो बी वार है वो बहुत ही सही ढंग से लगे हुए हैं। और इसकी जो लोहे की क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है, बहुत अच्छी है लोहे की क्वालिटी। मीन्स ना ही इससे आपकी गाड़ी को फ़र्क पड़ेगा, कोई आवाज़ नहीं आएगी जब आप इसको लगाएंगे तो कोई साउंड नहीं आएगी, कुछ भी नहीं आएगा। और काम भी बहुत अच्छे से करती है। और इसका टूटने आप कितना भी जोर लगा लो ये खुलेगी नहीं, बिकॉज इसमें यहाँ पे एक तो ये लोहे का लॉक है, इसको ऐसे लॉक करेंगे तो ये टूटे खुले, यहाँ से खुलने का कोई चांस नहीं है। और सेकंड दूसरी तरफ से ये स्नो चेन जो है वो यहाँ पे लॉक होती है इसके साथ, तो इसका खुलने के कोई चांस नहीं होते, ना ही ये टूटेगी ना ही ये खुलेगी। जो बेस्ट स्नो चेन है वो ये है, आ, ये जो मिलती है ये आपको दिल्ली में मिलेगी, Wingster Engineers Pvt Ltd, <clears throat> वहाँ पे आपको ये स्नो चेन मिलेगी। इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। अब मैं ये जो ये जो पीछे स्नो चेन डली है इसमें क्या प्रॉब्लम है, होता क्या है कि कई बार आ, जैसे स्नो पड़ी है, हमको स्नो चेन की ज़रूरत पड़ी, पर एक किलोमीटर आगे जाके थोड़ा सा चलेंगे फिर थोड़ी सी कम स्नो है, मतलब स्नो नहीं है, आ, आ जाएगा। और फिर एक आधा किलोमीटर चलने के बाद, दो किलोमीटर चलने के बाद फिर स्नो आएगी। तो ये स्नो चेन हमको हर वक्त खोलनी पड़ेगी, क्योंकि ऐसे गड़क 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 साउंड देगी, जिससे आपके डिफरेंशियल में और पूरी बॉडी पे फर्क पड़ेगा। जो मोटी स्नो चेन है उसमें पूरी बॉडी पे फर्क पड़ता है, पूरी बॉडी को हिला देगी। ये जो स्नो चेन है इसका आपको पता भी नहीं लगेगा जब ये पक्के रोड पे, टारमैक रोड पे भी चलेगी, तब भी आपको पता नहीं लगेगा कि आपकी गाड़ी में स्नो चेन लगी हुई है। सिर्फ एक sir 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 ऐसी साउंड आती है। अगर आपके शीशे बंद होंगे तो अंदर पता नहीं लगता इसका कि ये स्नो चेन आपकी गाड़ी में लगी हुई है। और ये ये जो जिसका एक कूड़ा मूड़ा हुआ है सारा, ये जो सारी सारी टूट गोल गोल हो गई है, ये बिल्कुल ही बेकार है। आप इसको थोड़ा सा भी जोर लगाएंगे, गाड़ी में थोड़ा सा भी जोर लगाएंगे, ये स्नो चेन खुल जाएगी या टूट जाएगी। मेन है इसका ये जो ये चीज़ है, यहाँ से ये चीज़ खुल जाती है, जैसे ही जोर लगाएंगे ये चीज़ खुल जाएगी और ये सारी ऐसी होगी ये स्नो चेन। और जैसे ही आपकी स्नो चेन टूट खुलेगी या टूटेगी तो सीधा फ़र्क ये तोड़ेगी आपकी ब्रेक पाइप को, सीधा ही आपकी ब्रेक पाइप को तोड़ देगी। जैसे ही खुलेगी या कुछ भी होगा तो आपकी ब्रेक पाइप को तोड़ देगी। तो आपने ध्यान में रखना, जब भी आप स्नो चेन लगाएं तो उसका ध्यान में रखना है कि अगर वो थोड़ी सी लूज़ है या खुली है, आपको कोई आवाज़ आ रही है, तो आपने इमीडिएट उसको खोल देना है स्नो चेन को, ताकि वो बाकी और कुछ नुकसान ना करे। 90% वो ब्रेक पाइप को तोड़ देती है स्नो चेन ही। जब भी आप स्नो में आते हैं, आपका जो टायर प्रेशर है वो 25 और 26 पाउंड होना चाहिए टायर में, 25 और 26 पाउंड होना चाहिए टायर प्रेशर आपका। और जो स्नो चेन है इसको पूरा टाइट रखना है आपने। अगर ये स्नो चेन लूज होगी, एक तो ये आवाज़ करती रहेगी, और इसको पूरा टाइट रखना है जितना आप टाइट कर सकते हैं। इसको टाइट कैसे करना है, आपने इसको स्नो चेन को लगाया, नो डाउट उस वक्त ये उतनी टाइट नहीं होगी। आप 100 मीटर चलाओ इसको गाड़ी को, फिर दोबारा चेक करो, फिर इसको दोबारा टाइट करो। 100-200 मीटर चलाने के बाद दोबारा टाइट करो, या बीच में एक बार दोबारा चेक कर लो इसको कि इसको ये टाइट है कि नहीं। अगर ये लूज़ होगी तब भी प्रॉब्लम देगी आपको, <clears throat> लूज़ होगी तो जल्दी टूट जाएगी, यहाँ से टूट जाएगी ये बहुत जल्दी यहाँ से, क्योंकि ये लूज़ होगी, ये टायर को फ़र्क पर डालेगी, टायर को काट देगी, आ, हो सकता है ये टायर के अंदर घुस जाए। तो ये आपने इन बातों का ध्यान रखना है कि इसकी ये पूरी टाइट होनी चाहिए। और जब आप स्नो में आते हैं तो आपके जो टायर का प्रेशर होता है वो 25-26 के अंदर रखना है, पाउंड के अंदर रखना है आपने, 25-26 पाउंड के अंदर रखना है उसको टायर प्रेशर को। हो अगर ज़्यादा आपको लग रहा है, ज़्यादा गाड़ी स्लिप कर रही है, आपने स्नो चेन नहीं लगाई है और गाड़ी आपकी हिल रही है, तो टायर प्रेशर को और कम कर दो आप, मतलब अपनी समझ के अनुसार उसको कम कर दो। पर जो 25 और 26 के अंदर का जो टायर प्रेशर है स्नो में, वो बहुत अच्छा काम करता है। Thank you.